जी सुदेट, असलाम लेकुम, जैसे के हमने प्रिवियस लेक्चर में डिसकस किया था कि डैस्टमल में अगर वैल्यूज वारे पास हो चुद हो तो हमने उसको आयन्टर सिस्टम में कैसी लेके जाना है, अगर बैंटर में लेके जाना है तो लूप के साथ ऐल्सिम लेंगे, अगर बैंटर में लेके जाना है तो 8 के साथ ऐल्सिम लेंगे, और अगर हैक्जा में लेके जाना है तो 16 के साथ ऐल्सिम लेंगे, अब मैं आपको बताहूंगा कि हमारे पास अगर वैल्यूज बैंटरी में हो, आउक्टर में हो, और हैक्जा में हो, तो उसको डैसिमल फॉ इस में मारे पास less than two values हैंगी, यह लिएका one और zeros में two include नहीं होगा, तो जो भी base हमें दी गहीं होगी, उस base को आपने अंदर वारे digits के साथ multiply करना है, one multiply by two, zero multiply by two, one multiply by two, one multiply by two, zero multiply by two and one multiply by two, तो पूरी values को आपने इसके साथ multiply करना है, फिर आपने right hand side से power लगानी है, base के ओपर लगानी है, zero, one, two, three, four and five, देखे में आपने जो power हैं वो bracket के बाहर mention नहीं करनी, bracket के अंदर जो हमारे पास base हैं उसके ओपर लगानी है, अगर आप ऐसे करेंगे तो यह आपास गलत हो जाए आपने power जो है, वो base के ओपर लगानी है, अब two raise to power five, 32 होता है, zero वाली जो पहली होगी, उसका आपर direct zero लिखना है, क्योंकि यह multiple zero है, तो zero के साथ multiply हो क्या answer, zero आएगा, तो two raise to power three, eight, two raise to power four, and two raise to power one, क्योंकि यह भी zero है, रेकम zero से multiply करके, अगर किसी भी रेकम की ताब का zero आ जिए zero हा जाएगा, two raise to power eight को one से multiply करें के eight, four, one's up four, and one, one's up one, thirty-two को eight में add करेंगे, तो forty, four add के 44, and one, forty-five, और base माने पास क्या जेगी 10, क्योंकि हमने binary को किसमें convert करना है, decimal में, यानि कि जो हमाने पास base two में है, उसको base ten में लेगी जा रहा है, तो आप उसके नीचे 10 बेस सिगा देंगे, तो यह हमारा आज का question है, next video में आपको question की होई, यह आप गर्पे practice करेंगे, practice करने के बाद, आप इसकी तस्वीरे खेंच कर, या तो वर्षब करके check कर ले, अगर को गल्ती होगी, तो मैं आप उसको, आपको पेंट बोक्स में उसका answer भी देदूँगा, through a और सब भी आपको answer बिल जाएगा, जी, next मेरे पास है, convert the octal system into a decimal system, अब octal system की बेरा जो base है, हमारे पास 8 है, जैसा कि आपको पहले पता है, कि जिसमें, हमारा binary form था, तो उसमें 0 और 1 आया था, उसमें 2 in quality था, इसमें चुके base 8 है, लेकि इसमें 8 शामिल नहीं होगा, अगर अगर आप इसमें 8 value आजाती है, तो इसका मतलब आपको question गलत है, अगर आपको पास question ऐसे आजाता है, क्योंकि यह base 8 है, तो इसमें 9 include नहीं होता, 8 भी include नहीं होता, 8 भी include नहीं है, तो यह question रोग हो जाएगा, ठीक है, तो हमारे पास 2, 3 और 5 less than 8 है, इसलिए हम इसको decimal में कैसे करपांट करेंगे, same value procedure है, 2 multiply by 8, 3 multiply by 8 and 5 multiply by 8, 8 raise to power 2, 64 के बराबर होता है, 8 raise to power 1, 8 and 8 these are 24, 8 raise to power 0, किसी में वेकम की ताकत, अगर 0 आजाता हो तो वो 1 के बराबर होती है, 64 को 2 से multiply करेंगे, 1 to 8 आएगा, 24 आएगा और 5 ones are 5, इन सबको add करेंगे तो 157 हमारे का sensor आजाएग और इसकी base हमारे पास क्या बंजेगी, 10, ठीक हो गया बेटा, तो यह हमारे पास आगया, octal को हमने convert कर दिया, base 10 में, यानिके decimal form है, और यह कुछ question मैंने वैसे कहा है, पहले भी मैंने आपको previous lecture पे कुछ काम दिया दा करसे करने के लिए, तो इसमें मैं आपको दे रहा करना है, जी, जी मैंना, अब next मैंने पास है, convert the hexadecimal system into a decimal system, यानि कि अब हमारे बेस 16 दिया है, उसको हमने decimal form में change करना है, जैसा कि आपको पास question है, A, 2 और B, यह question A को multiply करेंगे 16 से, 2 को multiply करेंगे 16 से, और B को multiply करेंगे 16 से, जैसा कि previous question में हमने किया है, जो भी base दी गई पावान ऐसे लिगा नहीं है, 0, 1 and 2, आपको कि यहाँ पर A है, तो hexadecimal के अंदर 0 से लेकर 9 ता counting होती है, और जैसे 10 आता है तो हम उसको A से mention करती है, 11 B, 12 C, 13 D, 14 E, 15 F होता है, ठीक हो गया, अब यहाँ पर A की जगा हम 10 place करेंगे, 2 as it is आएगा, B की जगा 11 place करेंगे, 16 को 2 से multiply करेंगे, 32 आजाएगा, और 11 ones आ, 11 हो जाएगा, 256 को 10 से multiply किया, 256 0 and 32 11 और सब को add करेंगे, तो आपको पास required answer आजाएगा, अब यहाँ पेटा में कुछ question mention कर रहे हैं, जो आपने घर में उसकी practice करनी है, ठीक है, E, 2, 5, base, 16, A, B and C, 16, और board के point of view से जो सबसे एहम question आता है, 0, B and 9, यह बहुत एहम सवाल है, 0, B and 9, यह हर मरतबा board के question में दो नमबर का सवाल आपके पास आता है, तो पेटाएं इन तवाम questions की आप लिगर में practice करनी हैं, लोंट्स त्यार करने हैं, जब आप academy मिशाला open नोट्स को मैं चेक कर लूगा, नहीं तो आप उनको करके Primal Academy के email box में भी send कर सकते हैं, मेरी WhatsApp नमबर में भी catch कर दे सकते हैं, मैं उसको check करूँगा, then आपको उसका answer भी next lecture में मिल जाएगा, thank you so much.